आईえ सर यह निगेटीव डेवलब करके दे दीजिया सर यह रोल केमरा है अगर डिजिटल केमरा होता То दस म्यनट में डेवलब करके देता इसे डेवलब करके पृरेन्ट करने में कम से कम एक घंटा लगैगा सर आप इंतजार करेंगे एक घंटे बाद आएंगे ठीक है मैं वेट करता हूँ ठीक है सर आप उधर बैठिये हर किसी के जिंदगी में होने वाली हर घटना के पीछे कुछ न कुछ खास वज़े जरूर होती है लेकिन मेरी जिंदगी में जो हादसे हो रहे हैं उसकी वज़े क्या है मैं आज तक जान नहीं पाया ये फोटो जो आप देख रहे हैं इस फोटो में मैं और रजनी हैं वो मुझसे एक साल बड़ा है हम दोनों दिखने में तो एक जिसे हैं लेकिन हम दोनों में एक खास डिफरेंस है रजनी का कटा हुआ होट जिसे वो ठीक से बोल नहीं पाता हम बचपन से ही बिना बाप के चीते आ रहे हैं पिता के देहांत के बाद हमारी सारी जिम्मेदारी मां के उपर ही आगे थी मम्मी एक प्राइवेट स्कूल में टीचर की नौकरी करती है रजनी के कटे हुए होट की वज़े से सब ही लोग उसका मजाग उड़ाते थे और मैं भी उससे लड़ता रहता था इसलिए मम्मी ने हम दोनों को एक ही क्लास में भरती करवा दिया मुझे पढ़ने से ज्यादा खेलना कुदना बहुत अच्छा लगता था लेकिन रजनी को खेल कूद से ज्यादा पढ़ाई करना अच्छा लगता था मम्मी को स्कूल से जो तो अंख्वा मिलती थे वो बहुत ही कम थे उसी में से दो पैसे बचा कर चेतन की मम्मी के पास बीसी शुरू की थे मेरे पैसे मुझे दे दीजे अभी तो मेरे पास नहीं है आएंगे तब दूँगी जा चेतन एक मंद बुद्धी का लड़का है मैं उससे हमेशा नफरत करता था लेकिन वो रजनी का बेस्ट फ्रेंड था क्योंकि रजनी से कोई भी दोस्ती नहीं करता था चेतन की मा के पास हमारी ममी जब भी पैसा मागने जाती तो उन्हें घरी खोटी सुना कर उसे बिना पैसे दिये लोटा देती थी इसलिए मुझे भी उनसे सक्थ नफरत होगी थी और वो नफरत मैं अक्सर चेतन पर ही उतारता था अरे तु वहां क्यों बैठा है आजन बेटा आ रहा हूं मा मेरा प्यारा बेटा मामी तेरा ओप्रेशन करवाएगी और तेरे ओप्रेशन के बाद अरे हटना सिधा नहीं चल सकता माम मुदे बहुत दर लग रहा है तु दर मत बेटा हिम्मत से काम ले अप्रेशन हो जाने की बाद मेरी बच्ची को में नए और अच्छी शूस दिल्वाओगी माम मुझे भी शूस चाहिए मेरी लाल तुझे कुछ नहीं होगा मम्मी दिन राप देख करके दो पैसे बचा कर बीसी में डालती थी ताकि रजनी के होटों का ओप्रेशन ठीक से हो जाया मम्मी मुझे भी नए शूस चाहिए बताओ ना कब दिल्वाओगी भाई का ओप्रेशन हो रहा है वो हो जाने की बाद मम्मी हमेशा रजनी के बारे में ही ज्यादा सोचती थी अगर मैं कुछ भी मांगता अच्छे बच्चों के लिए भागवान की तरफ से परिक्षा है बेटा मम्मी को रजनी से हट से ज्यादा प्यार करते हुए देखकर मुझे उससे जलन होती थी और इसी जलन को लेकर मेरा पूरा बच्पन कुज़रा रजनी अपनी पढ़ाई के साथ साथ कवीदा लिखने में और मॉडरन आर्ट में दिन बदिन अपना नाम कमता जा रहा था ये कैसे पेंटिंग है जी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है इसे मॉडरन आर्ट कहते हैं आजकल इसी का फैशन है इसमें बहुत सारी मिलिंग छुपी रहती है मैं पेंटर से ही पूछता हूँ, सुनिया मेरी वाइफ को ये पेंटिंग समझ में नहीं आ रही है जाण है एक्स्पेंड करेंगे मेरी तो बात नहीं है, मेरी बच्चो को समझ में नहीं आ इसलिए अपसे पूछ रही है नमस्कार मेडम, नमस्कार सर, हाई बच्चों, ये क्या है ना, ये है बक्री, बक्री एक पेड के पास है, और पेड के उपर एक अना ओंडा साफ है, बच्चों, ऐसे नहीं हस्ते, अंगल को सॉरी बोलो, जाने तो अई बात नहीं सर, जाने तो No problem, बच्चों, इसाइँ, बड़्याँ, जाने परोगैंच, बच्चों, अचल्तायो हूं, बच्चों को कि अचल्तायो हूं, बच्चों, बच्चों Dear students, Life is equals to... Excuse me, Sir What happened? Sign offers us in Sign Thank you, sir. अगर यह अच्छी कविता लेकर सुना दिया, तो जाने कितनी लड़कियां इस पर मर मिटेंगी, तब मेरी इमेज क्या हो जाएगी, जारा समझा करना, अरे यार, क्यों बेचारे को तुम लोग कौन बेचारा है अगर कोई लड़की इस पर मर मिटी, तो वो बेचारी हो नहीं सा, एक्जाम के लिए मुझे पढ़ना है, इसलिए कॉम्पेटिशन में नहीं आऊँगा, ये तो बहुत अच्छी बात, सुना, ठीक है तुम्हें एक्जाम के तैयारी करो, ठीक है सर, कांता, भगवान हमारे साथ है कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, वो तो पर या बात्रू में बैठकर पढ़ाई करने की कोई जरूरत नहीं है, और साइंटिस्ट बने की भी कोई जरूरत नहीं है, किताब में जितना लिखा है, उतना लिखकर पास हो जाओ, बस आ रही है, अब सीधा गर जाओ, अरे लेकिन कांता, तुम घर नहीं चलोंगे क्या, लास्ट बेंस पर बैठने वालों को पहले जाना चाहिए लास्ट बेंस पर बैठने वाले लास्ट में जाएंगे एक्जाम का टाइम नस्दिक है उसके लिए अच्छे पढ़ाई करने है उपना फेल हो जाओगे तो क्या होगा पता है पेकर के बात करते रहते हैं हम लोग अक जल्दे घर आजाना लेट मत करना छोटे कितनी खुबसूरत है यार और कितनी मासूम भी चुप केसे देख रही है वह तुट गया यार इसका भाई कॉटन बजार का दादा है इसके लिए तो हलान भी हो सकते अब कहीं का भी भाई हो अपने को क्या लेना देना अब तु देखते जा इसके भाई को मैं अपना साला बनाकर इसे बीवी बनाकर अपने घर ले आऊँगा ऐसा लगता है कोई नई नवेली कार अभी अभी मार्केट में लॉंच हुई है मेरे पैंट में वो बटन लगा रही है बटन टाग दी है इसे लिए चोर को काले कोट का रक्षा कवच तो चुब भी रहेगा देख बेटा अब बारिश शुरू होने वाली है और ठंड भी पड़ेगी बाहर जाते समय इसे पहन कर जाना अरे रापमा अरे ये लेबल तुझे ब्रांडेड लगता है अरे ये लोकल है ऐसा क्या आज कर लोग कपड़े ज्यादा देखते है कपड़े अच्छे पहन कर जाएगा तो इज़त भी अच्छी मिलती है अब मेहंगे कपड़े खरीदने की हमारी हैसियत नहीं है बस इसलिए मैंने ये ब्रांडेड लेबल लगाया हुआ है काले कववे पर वाइट वॉश करने की तुम्हें क्या ज़रू थी मा वो तो धुलने के बाद कभी भी उतर सकता है क्यों बड़पन दिखाने की ये बुरी आदत तुम्हारे अंदर से कब निकलेगी मा मेरा बेटा बहुत अच्छी तरह पढ़ाई करके बहुत बड़ा ओफिसर बनी ये ही मेरी ख्वाईश है इसलिए इसकी रेपिटेशन मेरी बहुत महत्वपूर्ण है में देखूंगा न वो बहुत बड़ा ओफिसर बनता है या फिर ओफिस बॉइ बनता है ये मैं अपनी आखों से जरूर देखूंगा देदो देदो सब कुछ देदो ये जो उप्मा बनाई हो न ये भी देदो उसे लेवे लंगूर खा ममे काला कावा काट खाएगा सच बूर अरे उसे जहने देना एक नम्मर का नाटक बास है उसकी अकल गास चरने गई है और एक तू है उसका भाई पता नहीं वो ऐसा क्यों करता है नया टी-शिट है पुरानी जीन्स पैंट है तो तो मुह में चला गया किसी तरह भी मेरे दोस्तों से 2000 उपया उधार लेकर इमीडियेटली मल्टि प्लैक्स में जाकर कोई भी आइटम के साथ आराम से पिक्चर देखने का है आपन को कौन है क्यों भी या नया जैकिट मिल गया तो मेरे सामने पैन कर मुझे जला रहे हो यह ब्रांडेड कंपणी का नहीं लोकल है ऐसा जरा बताओ तो लो पैनो यह लो वैसे तो मा भी जानती है कि मैं लोकल भी पैनता हूं तो वो ब्रैंडेड लगता है और तुम ब्रैंडे जाल बोलो मैं अभी शिकार करने के लिए जा रहा हूं धक्कन बन करके चुप-चाप यहां पर पड़ा रहे है चलता हूं और सौन मम्मी को अगर तुने इस जैकेट के बारे में कुछ बताया ना तो यह देख ठकका ठकका आने के बाद फुल रिपेर कर दूँगा और यह क्या इस चोटे को तो फिल्म लाइन में भर दी ओ जाना चाहिए था हर तरह की एक्टिंग बहुत अच्छी करता है आज के इस खुशी के आउसल पर हम सब कविता सुनने के लिए तैयार है और तुम सब लोग कविता सुनने के लिए रेडी हो आज आप लोग को कविता सुनना कर मनलंचर करने के लिए आए है दे फेमस लिरेक्स राइजर मिस्टर साइराज आपको मेरा मस्कार मस्वाद आपका अरे कैसे लोग है आप स्टूडें के रावडी है कैसे बीएव करते हैं अरे माशे आपने तो आती कान में कविता बूलनी शुरू कर दी पता नहीं क्या कविता किस तरकी होती है क्या होती है इसके बारे में दो शब्त कहेंगे साइराज सर फ्लीज कविता जो है छूटी होनी चाहिए अच्छी होनी चाहिए बड़ी हो गई तो बड़ी हो गई तो पबलिक बोर हो जाती है कवीता हमेशा दिल को छूने वाली होनी चाहिए नहीं छूआ तो और कोशिश करो कहां तक? जहां तक हो सकता है वहां तक कोशिश करो आप बहुत यह अच्छ है हर कवीता भावनाओं से भरी हुई होनी चाहिए भावना अगर ना हो तो तो फिर भावना पैदा करने चाहिए कवीता पे तालियों के गूंज होनी चाहिए कवीता हमेशा आपकी खुद की लिखी हुई होनी चाहिए दूसरे की चोरी कर लेंगे तो बुराई है क्या? कोई बुराई नहीं है तो फिर चोरी कर लें क्या? एक दिन में सडक से पैदल जा रही थी, तो किनारे में मैंने देखा एक छोटा सा कुट्टा का पिला रो रहा था, उसे में उठा कर घर ले आई और पाला, अब तो बड़ा हो चुका है Hello, excuse me Yes आप कविता सुना रही हैं कि कुट्टे के पिल्ले की कहानी सर जो मैं सुना रही हूँ, वो कविता ही है सर, इसके साथ म्यूजिक अच्छा लगेगा वो तो आपका ख्याल है, ये तो किसी ट्यून में भी नहीं है ठीक है, मैं रह्मान जी का एड्रस आपको देता हूँ, आप उनको जगर दे दीजिए मैडम, आप जाईए और किसी दूसरे को आने दीजी सर, किसी और को बुलाने की क्या अजर होता है, ये अपना छोटा बहुत अच्छा म्यूजिक बजाता है आपको मारा अज़र प्रतियोगी है, विनाई फ्रम विजिया कॉलेज थैंक यू मैडम आओ मेरी प्यारी सजनी, हम चले चांद के उस पार, आओ मेरी प्यारी सजनी, चले हम चांद के उस पार, बसा ले अपना वहीं पे घर संसार पेट के आग उपर कैसे बुशाओगे उन्होंने बिल्कुल सही का, अभी वहाँ बिल्डिंग, मॉल, शहर ऐसा कुछ भी नहीं बना है, तो आपको सौ साल इंतजार करना पड़े का तो किसी मरे हुए बिल्डर की बेटी से शादी कर ले, वो तेरे लिए वहाँ घर बना दीगी प्यारी, आज मैं तुम्हारे लिए बना कर लाई हूँ चिकिन दिर्याली कौन वाली से, ब्राइलर या देशी वाली से? नहीं, मरी हुई मुर्गी की अब नुमारे अगले प्रत्योगी है, प्रिया फ्राम दियानन सागर कॉलेज ठन रहे, भारिश रहे, कर्मी रहे या छाव रहे, सदा तुम मेरे साथ रहना, ओ साजना जब तन बदन जले, आखों में जब शूला बरसे, तेरी यादों में तडब कर, ओ साजना टेस्ट में भले ही तुम कड़वे हो, तुम बेस नहीं हो, ओ साजना जब तुम्हें में पा लेती हूँ, तन बदन की आख बुझ कर, शान्थ हो जाती है, ओ साजना तुम सदा मेरे साथ रहो, मेरे अपने बन कर रहो, ओ साजना क्या बढ़िया चीज सुनाई है यार, इसे कहते हैं कविता, जकास जकास अरे कोई है क्या, मुझे सिर्दर्द की गोली देगा मेरा मतलब नाइंत रोड तक हम बात करते वे चलते हैं, चलिए ना, चलिए प्रिया जी, अरिजिंटली एक नई कविता सुनाई है ना, प्लीज, सच पताईए ना, आपको मेरी कविता पसंद आई है इतनी बढ़िया थी कि उसकी क्या तारिफ करूँ लेकिन यह बहुत ही दुखी बात है, ची, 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 अच्छा, आप किसी पर भी लिख सकती थी, लेकिन वो सब को छोड़ कर आपने सिर्फ सजना को ही क्यों चुना, उस पर ही क्यों लिखा, बताईए वो क्या है ना, जब मैं कविता लिखने बैठी थी, तो मुझे इश्का बुखार चड़ा था, इसलिए मैंने सजना पर ही लिख दी अब बुखार कैसा है, अब ठीक है, तो चलो हम बैठ कर बात करते हैं, इश्क के बुखार ने तुम्हें कमजूर कर दिया होगा बठो बैठो यहां पर आपको बातों से ऐसी गोली खिलाओगा कि आपका मूड चेंज हो जाएगा, अब मुझे बताया, आपको मेरी कविता स मूँ में, तो पर आपने गोली क्यों खाई, क्योंकि आपकी कविता सुनकर, आपका डेडिकेशन तेक कर, आप मुझे बहुत पसंद आई, इसलिए मुझे यह गोली खानी पड रही है, अब हुआन, आपको मेरी बातों पर विश्वास, आप कविता नहीं लिखते हैं, मैं मैं तो बहुत सारी कवितायें लिखी हैं, मैं जो भी लिकर फेक देता हूँ, उसे लोग उठाकर कॉंपेटिशन में गाह देते हैं, आप कॉंपेटिशन में पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते हैं? मेरे कविता का मुकाबला करने की हिम्मत अमीन सयानी में नहीं है, आनन बक्षी में नहीं है, गुलजार में भी नहीं है, फिर छोड़िए क्यों मैं अपनी कविता सुना कर उनको चोरी करने दूँ, फिर उसकी ट्यून बना कर मुजिक डारेटर मार्केट में बेचेंगे, और अपना नाम हिट करवाएंगे, ऐसा का मुझे करना ही नहीं है, अम सच में ऐसा होता है, क्या है कि जब जब मेरा मूड बनता है, तो मैं कविता लिखता हूँ, फिर उसे कोई लोफर की अला चुरा लेता है, और ले जाकर म्यूजिक डारेटर को दे देता है, म्यूजिक को पढ़ना चाहती हूँ, प्रामिस, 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 पटाना कितना मुश्किल है बिना पानी की ही कड़वी गुली खाली है भगवान लड़कें इतनी कड़वी क्यों होती है हाहा मुगाइमबो खुश हुआ जरा रोक लेना अरे पेर yeah आई प्रिया तुम यहां क्यूं आये हो वो म HEY मैं तुम से बात करने के लिए आया हूँ लेगीन मुझे तुम से कोई बात करने के लिए करने कल। कॉलेज के गार्डन में कांता से बात कर रही थी ना उसे तुम्हारा क्या लेने देना mind your business ओके देखो ये बात भहिया को पता चलेगे ना तो भहिया चूप नहीं रहेंगे तुम्हारी केर करने के लिए ही भहिया मुझे तुम्हारे साथ भेजते हैं पता है ना तुम्हें मेरी केर करने की कोई ज़रत नहीं मुझसे दूर रहो ठीक है प्रिया समझने की कोशिश करो मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मैं तुम्हारे पीज़े पागा लूँ वट आए हेट यू ओके दुबारा मेरे सामने कोई लव अव की बाती की ना तो मजबूरन मुझे भाईया को बताना पड़ेगा हमारे बीच अगर कोई आया तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं मेरी बात याद रखना ए चलो रहा हूँ अवे चल यार रोक लेना जनू बाई चलना यार छोड़ना का ताइम पास करता अवे चल यार बोड आगर वड़ो अच्छे ये लिखू वो लिखू पता नहीं मैं क्या लिखू और मैं भी कथा उसे कविता लिख कर दूँगा ऐसा प्रॉमिस कर बैठाऊ ए तुझे कविता लिखनी आती है क्या नहीं मुझे नहीं आती जब से हम पैदा हुए तब से अब तक कोई हल्प नहीं मांगिये तरे से आज सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ कि तुझे कविता लिखनी आती है नहीं बस इतना जानना था चल रहने दे क्या कितना बेवकूफ हूँ मैं अब तक तो कविता लिख लेनी चाहिए थी इतने टाइम में तो एक बच्चा पैदा हो जाता है इसलिए कांता अर्ली मॉर्णिंग उठकर एक कविता लिखना जरूरी है ओ प्रिया प्रिया सपनों में आजाओ प्रिया अगर नहीं आओगी तो मैं आजाओगा अब तो मुझे लेन दा रहे हैं सुवा ट्राइग करूंगा क्या कहां वो शादी से इनकर कर रही है मान नहीं रही है ना सीधा उठा कर ले और शादी कर ले मुझ से क्या पूछ रहा है तो यह ले ले वान मिनिट इसे खोलो तो किस लिए बेटा आरे बोल रहा हूँ ना खोलो तो लेकिन किस लिए बोलता हूँ ना खोलो तो सही क्या है यह तो इधर उधर अपने दोस्तों के साथ अकसर कुछ न कुछ चटर पटर खाता ही रहता है बेटा और यह जो मैं देती हूँ वही खाता है इसलिए मैंने उसके लिए ओमलेट बनाया है क्या हुआ वो तेरा भाई है ना तुझे अच्छा नहीं लगता कहानी मद बनाओ मा मैं तुमसे ये नहीं पूछ रहा हूँ कि तुमने उसे अंडा क्यों दिया मैं ये पूछ रहा हूँ कि मुझे क्यों नहीं दिया कांता ऐसा क्यों कह रहा है ये लो ये डिबबभी उसे दे दो खाने दो भुकड़ को इतने छोटी सी बात को लेकर नाराज क्यों हो रहा है ए कांता तू इस बात को लेकर नाराज क्यों हो रहा है आमलेट चाहे तो तू ही खा ले ना तू अपने अपको दानवीर कर्ण या मशूर फिल्म एक्टर सर्मान खान समझ रहा है ए ज्यादा बोलेगा न तो मूँ तोड़ दूगा अरे बिटा कांता ऐसा क्यों करता है बिटा कांता सुन तो सुनो शीला बहन तुम्हारा बेचा मेरी बच्चीका टिफिंचीन छीन जाता है ये सही है क्या बताओ ये लेक्षां क्या कह रही हो अरे इसे बोलकर क्या फाइदा है मुसाभा क्या विए तू मैं छुपू तो कुछ की कहऊगे मेरी बेची को पिटको अरे मेरे घरा इतना सारा खाला खिलावी तुम लोगों बेटा ने मेरे लाल इधर हां बेटा मा तुमने बुलाया क्या आज बेटा आ गया ना मा देखो ये वोई लड़का है देखो ना मा अज़ा आज़ा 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 अरे चुपकरा चुपँ हो जाओ अशुनो बेटा यह सब जो कह रही है क्या वो सच है बेटा तो आज़से क्यों करता है घर से तो तुब इस इडली खा के जाता है ना इंगल जाती है तो दे दे इन लोग के टिफिन वापस दे दे चलो दफाव हो यहां से आपने अपने टि हमारे दर्वादे पर लड़ने आई है और तुम इने टिफिन लाने के लिए कह रहा हो जितनी इडली में बेचती नहीं हूं इससे जादा तुम खा जाते हो फिर पेट नहीं बढ़ता है यह लड़का हर रोज ऐसा क्यों करता है अकल ले या कोई और बात नहीं क्या वह सब्सक्राइब करने आई थी इसलिए सब उल्टा सिदा वो लगता है तो उनका क्यों लेता है घर आकर पेट भरके खाता हूं मैं लेकिन पेटी नहीं भरता है क्या करूं इसलिए मेरी मां दो दो तीन तीन बार इडली देती है मुझे बहुत अच्छा लगता यार इसका मत तेरी तब्यक ठीक नहीं है मुझे जाकर मेरे भाइका पाजल सेने दे वरना वह भूका रहे जाएगा रजनी मां मुझे जोर से भूक लगी है कुछ खाने को दो ना चलो बता तू क्या काएगा देवागा और तू उत्तपम अरे यार मुझे तो दो नूची से पसंद नही ठीक है ठूस ले पना किसके लिए गपक कौन रहा है ए भगवान अरे तू तो देना यार बहुत भूक लगी है अबे मेरे लिए लेकपीज तो छोड़ दिया होता ना सारा खागे अबे दोस्ती सिर्फ खाना खिलाने से या आप सिक्रेट पिलाने से नहीं होती है इसे बोल प्रिया के उपर नजर ना रखे वरना भारी पड़ेगा समझा दे क्या हुआ तुम्हारी बहन तो लाइन नहीं मार रहा ना क्या अबे क्या बोलरे तू किसके बारे में बात कर रहा है एक अंता प्रिया से मैं प्यार करता हूं समझा आ तो करना ये देख मैं प्रिया से कितना प्यार करता हूँ ये तुम्हें दिखा रहा हूँ इसे बनाते वक्त इतना दर्द हुआ था पता है तुम्हें आंगों से आसु निकल रहे थे अबे पापी तुने उधर क्यों गुदवाया कम से कम हाथ पर गुद्वा लेता, दर्द तो कम होता ना ये किदर बनाने से दर्द कम होता है ये नहीं पूछ रहा ये क्यों बनाया है ये बताने के लिए आया हूँ प्रियास सिर्फ मेरी है, उसके पिछे चक्कर काटा या फिर उसे परिशान किया तो देख लेना अबे मुझे ब्लाक एंड वाट पिच्चर मत दिखा अगर तो अपने बाप से पैदा हुआ है तेरे में हिम्मत है, पैसा है, वो मानती है तो उसको बटा ले अगर वो जाना चाहती है, तो उसकी मर्जी, मुझे कहलाने दना मर्द, तू है कि मैं हूँ डिसाइड करना है क्या अच्छा एड़ी है, कर लेते हैं अच्छा एड़ी है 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 कर दो कर दो कितनी खलत हरकत की आपके बच्चोंने आपको पता है इन्होंने मेरे कॉलेज में फाइटिंग की है आज ये लोग मेरे कॉलेज की रेपेटिशन खराब कर रहे हैं ये क्या समझते हैं अपने आपको यहां पे ये चुप क्यो हो रजनी बता ना सूपर स्टार चुन लिया आपने सूपर स्टार रास्कल अगर उन लोगों के घरवालों ने यहां के कंप्लेंट की डबल चार्ज लगे और तुम्हें अरस्ट कर लिया जाएगा किसने मेरे बेटे को मारा काउन है वो बताओ किसने मारा हा सार मैं वही एंक्वारी कर रहा है इन दोनों से पूछतास कर रहा है अच्छा इन दोनों ने मारा अरे इन कमीनों से पूछतास क्या कर रहे हैं इन हराम खोरों की तो मार मार कर हड़ी पसली तोड़ दिनी चाहिए बैठ कर पूछ तास कर रहा है Sir, cool down, please cool down मैंने बात करने के लिए इनकी मा को यहां बुलाए वो यहां आई है आप बैठ जाईए ना, बैठिए क्यों बैठ जाओ इसकूल का कोई सिस्टम नहीं है क्या जब देखिये तब हमेशा मार पिट होती रहती है वैसे तो स्कूल और कॉलेजिस में बच्चों का इस तरह से लड़ना आम बात है और इतने छोड़ी सी बात को लेकर आपको ज्यादा ही ओवर्येक्ट कर रहे है क्या, ओवर्येक्ट कर रहा हूं चलिए, चलिए मेरे साथ, चलिए हॉस्पिटल पाँच-पाँच ठाके लगें उसके सर पे कितना खून बहा है, पता आपको पैदा तो कर दिया, कम से कम तमीज तो सिखा देती हॉस्पिटल के बिलकर इन दोनों का बाप भरेगा सार, इन लोग के पिता नहीं है क्या, बाप नहीं है? तभी, तभी ये दोनों इतने बत्तमीज है अरे, कम से कम मा को तो ख्याल रखना चाहिए था इनकी मा भी वैसे ही है तभी तो छोड़ कर भाग गया होगा वो स्टोप इट कांता, छोड़ो इने मा शे, आपकी लड़ाई हमसे है हमारे पिता को बीच में लाए तो अच्छा नहीं होगा, बता देते है बड़ो उसे तमीज से बात करो तुम दोनों इनके बेटे पर तुम दोनों ने हाथ उठाया है और इसलिए वो नाराज है इसमें इनका कोई दोश नहीं है सौरी सर आपके बेटे की इलाज में जो भी खर्चा आएगा वो मैं चुकाऊंगी लेकिन एक बात कहना चाहूंगी इनके पिता मुझे छोड़ कर भागे नहीं उनकी प्राकृतिक मृत्धी हुई सुनो नालायकों अब कल आकर कॉलेज में धंक से पढ़ाई करना प्राद भी नाराज हो क्या अरे समझाना तुम दोनों सौरे क्यों कह रहे हो इसमें तुम दोनों की कोई कलती नहीं है यह मैं अच्छे तरह से जानती हूँ बेटा आज सच में मैं बहुत खुश हूँ मैं यह आपस में लड़ो लेकिन कोई दूसरा तुम दोनों को तकलीट दे तो तुम दोनों साथ में मिलकर लड़ो हमेशा इसी तरह एक साथ यह बाइक किसके लिए है यह तुम दोनों के लिए लाई हूँ आज से कॉलेज में तुम दोनों एक साथ जाओगे और एक साथ आओगे मiusज़ के न Dear mother यऄ जो बाइक है यह पेट्रोल से चलते है यह डीजेल असलेट से कीमत बढ़ गई है ना इसलेख मैंने पूछा उस्से तुझे यह मतला बैबै लिया डीजेल या पेट्रोल है हमारा रोज पचास उपे जाएगा मैं तो यूही पूछना था, पूछना गलत है, या वो सब छोड़ और चल बैठ अबे चल उतर नीचे क्यों, यहां बाई क्यों रोक दी तुझे बस में चड़ाने के लिए माने कहा था, साथ में जाना, साथ में आना अबे वही तो मैं भी कह रहा हूँ, अभी या छोड़े देता हूँ बस से कॉलेज जा, और शाम को यही पर मिलना, तुझे पिक अप कर लूँगा मैं अगर ये बाद तुन्हें मम्मी को बताई ना तु एक काम कर, ये बाईक लेके तु सीधे कॉलेज पहुंचा मुझे एक ज़रुरी काम है मैं काम पढ़ा कर मिलता हूँ तु से, मेरा इंतजार करना कानता, लेकिन मुझे गाड़ी चलाना नहीं आता हाई, तु इधर है मेरी जान हाई ओ हाई, तु यहाँ कैसे? वैसा मैं अक्सर बस से ही जाता हूँ, मेरी मा बहुत स्ट्रिक्ट है, बस का पास निकल कर दिया है इसलिए रोज बस से जाता हूँ, बस सी आता हूँ, वरना गुसा करती है ऐचली मैं खुद चाती थी कि तुमसे मिलूँ क्यों-क्यों, फिर किसी चीज को लेकर कविता लिखी है, क्या? ऐसा नहीं है, मैंने सुना कि तुमने उस सचन को बहुत मारा हाँ, और क्या? बहुत अच्छा किया उसने तुम्हारे बारे में गलत कहा, इसलिए मैंने उसे मारा वो सब मैं नेक्स टाइम बता दूँगा, इसके बाद वो तुम्हारे पीछे नहीं आएगा क्यों? मैं तुम्हारे साथ हुँ ना तुम सच में इतना शर्माली हो या मुझे पटाने के चक्कर में हो ए, रजनी, रजनी अरे रजनी सुनना, रुकना, रुकना ये क्या, साइकल चलाना सीख रहा है क्या? अरे, ये साइकल नहीं है, मोटर साइकल है हमारी माने खरीद कर दी है वो तो मैं भी देख रहा हूँ, तो इसे भगाकर क्यों नहीं लिए आता? इसे पैदल लेके क्यों जा रहे तू मुझे मोटर साइकल चलाना नहीं आता अच्छा यह सड़क आप है तू बैठ जा मैं तुझे धक्का मारता हूं यह अप नहीं डाउन है अहां डाउन है तू बैठ जा मैं धक्का मारता हूं अरे देखकर धक्का मारता मुझे बाइक चल नहीं आता है चल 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 लाइसेंस दिखाओ तो आपको देखना चाहिए था मुझे बाइक चल नहीं आती इसलिए टेड़ा मेड़ा चल रहा था तो अब आपको क्या जरूती सेंटर में खड़े रहे निकालना तुम्हारा क्यों निकालना पढ़ेगा लाइसेंस दिकाओ लाइसेंस तो पैरे पास नहीं है मेरे चोटे भ उसके मर्जी के आगे मेरा कुछ चलता ही नहीं उसे लाग समझाने के बाद भी मेरा चोटा नहीं सुनता राइसेंस नहीं है और सी पूक नहीं है जबा करा दूंगा है हेलमेट ड़ी पैन रखा है उपर से आकर सीधा मुझे ठोक दिया निकाल निकाल दोजार रुपए सर म तु बात नहीं सम्झेगा वह साइकल नहीं बाइक है तुने आपको धक्का मारत तो सीधा इनको अलग किया एई क्या हूँ गया मेरे वाने हमें नई खरीद कर दी मुझे रइक चलानी नहीं का सम सर मैं आपसे सच कहता हो इसने का तु बैट में धक्का माता हूँ इसने दक और बाइक आकर गाड़ी से टकरा गई बस अधका मैंने मारा था मुझे भूग लगी यह पैसे देदीजिये जाओ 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 यहाँ यह किसी को भी पकट लेजाओ यहाँ तुझा अपड़ी इसका नखरा अलग से छेलना पड़ेगा गुड मॉर्णिंग सेरी गुड मॉर् क्या है यह अपालोजी लिटर है सर मुझे देख के तू एसे हास को रहा है पीज सेरियस माननि यह गुरु जी के चरणों में अभिननन करते हुए मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि गल्तियां हर किसी से होती हैं हम इंसाने इसलिए गल्तियां करते हैं आप यह समझने की क किस अंसार में गल्ति कौन नहीं करता क्या कोई ऐसा है जिसने कभी गल्ति ना की हो महरवानी करके मेरी दो-लाइन की कविता सुनकर आप मुझे माफ कर दीजिए मैं आपके कॉलेज का में का विद्धियारती हूं कांता हूं तो वह तुम हो में के विद्धियारती जिसने इ मैं जिस बाइक पर आ रहा था उस बाइक को वेहिकल वेहिकल से तुम चुपरा हूं मैं उससे बात कर रहा हूं इडियाट बाइक से आ तो फिर भी लेट सर मुझे बाइक चला नहीं आता इसलिए धक्का मार कर ले आया इसलिए लेट हो गया दोनों के दोनों भाई जीनियस एक बाइक को धक्का मारते में लेट होता है और दूसरा कविताय लिखके देता है वो भी अपोलोजी लेटर में तुम दोनों की सजा यही है जाकर गार्डन की सफाई करो ओके सर अगर आप कहते तो मैं वही करता हूं चलता हूं सर ओए रजने अरे इधर तो देख यह सब क करते हैं लड़कियों की तरह शर्माता है काम करता रहता है हमेशा इज़त की पड़ी रहती है अरे बबरे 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 एक आंदा तू इस तरह से क्यों लेट गया वो प्रिंसीपल अगर देख लेगा तो डबल पनिश्मेंट दे देगा अबै इधर आना एक मिनि कोई ओदा मुझे ऐसा होना चाहिए ऐसे ब chilling होते हैं नहीं न इसलिए मैं जैसा हूँ उसके बारे में कभी नहीं सोचता इसलिए मुझे तकलीफ नहीं होती कांता जहां तक मेरी सोच हैं इस संसार में जो भी घटनाए घटती हैं उनके पीछे कोई ना कोई कारंट जरूर होता है उसी तरह मेरे ऐसे होने के पीछे कोई ना कोई कारंट जरूर होगा कहते हैं ना the reason behind everything हााा बहुत लमबी सोचे तेरी तुझे ये सब किसने बताया वो क्या है ना जब तू पैदा हो रहा था तब तेरा चेहरा देखकर देव्क को गुससा है इसलिए उन्होंने चक्कु से तेरा चहरा काट दिया होगा इसलिए अब तेरा मुंभाई बन गया है तभी तो इस तरह की बड़ी बड़ी बातें कर रहा है खर ये बता कि किस किताब में ये सब लिखा है ये मैंने ही लिखा है ओह तभी तो गुद की तारीफ किये जा रहा है अब और सजाना दे दे हैं तुम दोनों को गार्डन साफ करने के लिए का था ना सर वो तो पहले सी साफ है सर अचा तो पिर जाने दो सुनो कांता सुनो तुम एक सर मुझे दिखके हसते क्यों हो है सर ये कलर मैच करेगा क्या किस लिए अप अंडर वेर नहीं पेंते फटा हु सब्सक्राइब करें अगर नीचे उतर गया तो अच्छा लंबा है जब देखा जानता कैसे लगता है मैच न बताया होगा मैच से मिलता हूं मैच से मिलता हूं मैच तुम दोनों ट्विन्स हो ऐसा ही समझ दो किताब चुप चुप अंदर रखना बाइक लेकर जा मैं आ रहा हूं चल अब चलना चल जा अच्छली वो क्या है ना के मुझे बिलकुल यकिन नहीं हो रहा हूं दोनों बिलकुल एक जैसे मैं तो पूरी तरह से गन्फ्यूजड हूं सच्चे मन की आँखो से देखो कांता कौने तुम्हे समझ में आ जाए गया वैसे तुम्हारी लिप्स्टिक बहुत बढ़िया है वो रहने दू वो काड़ी को धपता मारके क्यो ले जा रहे है पेट् किसी लोफर की आउलाद ने मेरी जेब कार्ट ली उसमें मेरा एटीम कार्ट था बैंक में पांच लग रुपे कैश पड़ा है ओमाई गार्ड लॉब्लम मैं पेकर दूंगी अरे टोकन मनी तुम दोगी तो कैसे चलेगा क्या मतलब नहीं हम तोनों यहीं बैटकर बात करते लेडिस फॉस्ट आईए तुम कुछ कहना चाहती थी वो बड़ोधा हॉल में कवीता सा मिलन होनी चाह रहा है और इस बार तुम मिस्मत करना जरूर पार्टिसिपेट करना अपना टालेंट दिखाना ओफैंटास्टिक मैं जरूर आउंगा एक और बात कहनी है मैं भी एकव तुम्हारी आखो में आसू? यह आसू नहीं अनमोल मोती है बच्पन में हमारी माहा में हीर रांजा फिल्म दिखाने ले गई थी उस वक्त राजकुमार और प्रिया राजवन्शी की मौत देखकर मेरी मार रोपड़ी थी हमने पूछा तुम्हारी आखो में आसू तब उस वरना बोल खुल जाएगी किसी ओपरेशन वाले पेशन्ट को रॉकेट उड़ाने के लिए कह कर गई अब मैं क्या करूँ? दूम्हार आकाश से भी विशाल है प्यार साघर से भी कहरा है लेकिन इतना होने के बाद भी वो रहता है एक छोट इसे दिल में ही जैस दिल में प्यार होता है वही सबसे बड़ा दौलत मन्द है अरे यार, हमारे पास तो सिर्फ दिल है, तो दौलत मन कौन है? ओ, करेक्ट, ऐसी कहावत है, प्रिया पैसे वाली भी है, हाँ ये दो बातें आपस में मैच हो रही है यस, confirm, she is very, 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 very talented, mostly ये सब कुछ उसने मेरे लिए लिखा है हाँ तो बेटा मिस्टर कांता, अब तुम उसे ये कविता भावत अच्छी है, ये कहकर लोटा दोगे तो तुम्हारे टैलेंट को लेकर उसे डाउट हो जाएगा इसके अलाबा, कविता को तोड मरोड कर, उल्टा पल्टा करके, उसे प्रिंट करवा के, पॉलिश करने के बाद उसे दे दूँ तो मेरे अंदर टैलेंट है ही नहीं, ये confirm हो जाएगा कमीने, तुझे ये सब चाहिए था क्या? इतनी लंबी शेक चिली बगाड के, अब खुद के पैरों पर कुलाडी मारने जैसा काम कर बठायना कांता ए ये हसीख इस खुशी में, मुझे कविता नहीं आती है इस खुशी में क्या? या फिर मैं खाली डिबबा हूँ, सिर्फ बचता ही रहता हूँ, ये उसे पता चल जाएगा तो वो किसी और के साथ मुझे छोड़ कर चली जाएगी इस खुशी में मुझे इन सब बातों से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, I'm a complain boy मैं एक अच्छा कवी बनकर उसे शादी करके अच्छी जिन्दगी जरूर दोंगा अच्छा, शायद मम्मी को आती होगी बेटा, तु और कविता, वो वाला टैलेंट तेरे अंदर कहां है मैं टैलेंटेड नहीं हूँ ना वो सब कुछ उसी के अंदर है तुम मुझे बहुत अंडरेस्टिमेट कर रही हो वन फाइन टे मैं भी दिखा दूँगा जा जा, जा ना दिखा दूँगा, मेरा भी टाइम आएगा समझी ना, कोई भी इंसान कभी बनकर पैदानी होता जैसे कि मैं एकदम पागल और ये एक अकिला ही यहां समझदार है दिखा दूँगा मैं भी वक्त आने दो मेरा साबित करूँगा फ्राइम वेस्ट मत कर बेटा तो खोद एक कवीता लिखना शुरू का है अब तो तो एक ऐसी कवीता लिख जिससे अच्छे-च्छे कवी भी घबरा जाएंगे और आज कल के कवी तो थर-थर-थर-थर कापने चाहिए लिखता हूँ, लिखता हूँ ओके यो, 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 यो I am in the feeling यो, यो, always dreaming यो, यो, not you are sleeping यो, यो, बारा बैजिं यो, यो, हर रोज अगर मैं तुझे ना देखूँ लगता है मेरे जिस्म में खून की कमी हो गई प्रियतमा मुझे ऐसा महसूस हो रहा है तेरे प्यार में मैं हो रहा हूँ पागल मुझे ऐसा महसूस हो रहा ऐसा क्यू है a yo a yo a yo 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 oh है व् ुमा कवीता का करेक्शन हो गया है मतलब वो यो मुझे इसके ओपर ज़रा शशक है बहुत जूट बोलता है जूटा गईगा ओहूँ मुझे कवीता लिखना नहीं आता मैं तो कुछ लिखी नहीं सकता चलो चिक करते हैं यो, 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 यो आज की इस कवीता संभिलन में आप सबका तहः दिल से स्वागत है आज आप लोगों की कवीता को जच करने के लिए पधारे है सपना एक सौगात है प्यार की शुरुआत है तेरे बिना रहा न जाए ये दूरीया सही न जाए सच कह रहा हूं प्रेतमा सच कह रहा हूँ विदमा अर्चन जी की इस कविता के साथ हम हमारे प्रोग्राम की शुरुवात करते हैं हमारे पहले प्रत्योगी है कांदा फ्रम विजिया कॉलेग वाव तो बहुत चालेंजर है सदा है तुमें अरे अरे ये सब करने के जरूरत नहीं है मैं बहुत चोटा इंसान हूं सर जरा माइक दीजिए थैंक्यू मेडम जैसे चांद चमकता है वैसे तुम्हारा चहरा दमकता है जैसे खिला हुआ फूल गुलाब का वैसा नूर तेरे शबाब का तुम किसी कवी की लेखनी से लिखी हुई कवीता हूँ साक्षा कोई स्वर्ग से उत्री हुई अपसरा हूँ जग में नहीं है तुमसा कोई दूजा करता रहूँगा मैं हमेशा तुम्हारी पूजा परसों बहुत बड़ी बड़ी बात ने कर रहा था आज किसी और को लेकर घूम रहा है इस पार्क में जो एक दूसरे से लिप्टा भी नहीं हो और एक दूसरे को किस भी नहीं कर रहा हो लेकिन कोई लड़की ऐसी नहीं है जिसे देखर मेरे अंदर कुछ जागे ऐसी लड़की आएगी जरूर आएगी मैं बोल रहा हो आएगी है रजनी देखना उधर हां हां देख रहा हूं मुझे भी दिला देना है दिलाता हूं देख यह कोई खाने की चीज नहीं और पीने का दूद भी नहीं है फिर भी तुझे चाहिए एक बलुन दो एक और देना नहीं तो यह मानेगा नहीं आँ वही देदो यह लो अच्छे है यह कविता लिखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है जरा सा सोचो तो अपने आप दिमाग में आ जाती है यह देखो देखो कितनी अच्छी है ना फिर भी मैं तुम्हारे जैसी अच्छी कवि विटामिन्स और प्रोटीन्स बोडी बिल्ट अप के लिए लिया जाता है एक्चुली इसके लिए तो जजबात चाहिए जजबात मिसाल के तावर पर बस मैं तुम्हें देखता ही रहूं तो अपना कवीता बन जाती है मुझे अभी एक कवीता लिख कर दोगे क्या ओ माइग गड़ क्या हुआ मैं तो पैनी निला है मैं लाई हुआ अब क्या हुआ मेरे पास पेपर नहीं है वो तुम मेरे बास भी नहीं है था था तुम मुझे एसा ही कुछ कहोगी इसलिए मैं उक्ते सुरच की तरा चमकती कॉप राष इसलिए हम भी कभी बन गए हमारी मम्मी है चित्रकला को असलिए हम्चित्रकार भी बण गए तुम तो सच में मल्टी टालेंटेटीए और सिय् फ्यूटटेफुल सेच है यह स्केच बिलकुल मेरी तरह है तारह ही है थाइंक यू इसलिक अधेधन देखना पुझली चमक नहीं एक ळुटा रोकेट लो और लोप करोगे ले हुझे सब्सक्राइब हो और इंतशार करूंगा घर में तेरी मां रहाने और आद नहीं समझे ब्यबॉर परम कहीं का तूम तो इसी में खो गई सब्य नाष्टा नहीं किया था क्या चलो नाष्टा कर अरे नाष्टा का मतलब हम कवियों की भाषा में चुंबन होता है वाट एक उच्छी क्या है ना मैं सिर्फ एक इस मुझे डर लगता है तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है और अगर लगता है तो सूपर टॉकिस में जाकर माउनिंग शो देख लो कुमारा साला डर महीं के वे निकल जाएगा क्योंकि वहाँ पे मंत्र तंत्रक कुछ ऐसा ही होता है चलो अब एक किस देदो नहीं यार प्ली जाएगा किस देदो वहाँ रबारे अह रबा मेरे रबारे ए रजनी ममी का है बै मुझसे क्यों पूच रहे हो जाकर खुद देख लो ना महाशय आज कुछ बदले होई लग रहे हैं क्या हुआ बै रजनी इस तरह उल्टी बात क्यों कर रहा है क्या हुआ बोलना देखो तुम यह नौटंगी करना चोड़ दो तुम सुदर जाओगे तो तुमारे लिए यह अच्छा रहेगा नहीं तो तु क्या कर लेगा यह मत बूचो मैं हर बार खामुच रहता हूँ इसका मतलब यह नहीं है कि तुम अपनी बनबानी करोगे और मैं चुप-चप सहता रहूँगा हमारे बीच में मत आना वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा क्या कर लेगा बे क्या कर लेगा तु गिरे बांच छोड़ो एडिया गुस्सा दिलाए तो एक चाटा दूँगा तुम इतने खामोश क्यों हो मुझसे कुछ कहना चाहते थे ना तुम भी तो कुछ कहना चाहती थे ना पहले तुम बता हो अम बुरा मत मानना नहीं मुझे एक फिल्म में हिरोईन का रोल आउफर हुआ है डारेक्टर कौन है यह मुझे नहीं पता वैसे मेरा एक पुराना है उसने ही मुझे रेक्यमेंट किया है यह सीरियस क्यों हो गए तुम हम दोनों सिर्फ अच्छे दोस्त हैं देखो हम दोनों का इस तरह से बार-बार मिलना ठेक नहीं है वोट यू मीन मुझे नहीं लगता कि अब मेरा और तुम्हरा रास्ता एक ही है इसले हम चुदा हो ज सकता इसलिए अब हम दोनों सेपरेट हो जाते हैं ब्रेक अप करने की बात करने के लिए ही मैं इतनी देर से हिमर्ण पुटा रहा है तुम्हारे हर सवाल का जवाब देना मैं जरूरी नहीं समझता हूँ इसके आगे अगे हम दोनों प्रिया प्रिया ये रही पकड़ो उसे रॉक जाए रॉक जाए ये रहेकर दो रुक गया है तेरी बेहन को मैंने प्रपोज नहीं किया था, उसने मुझे प्रपोज किया था, अब मैं उससे ब्रेक अप करना चाहता हूँ, यही बात में उससे कहने के लिए आया था, इतने में तू यहां आ गया और वो डर के भाग गई, अब तू ही समझा देना उसे, क्या कहा? नमबर 33, 6th Lane, 7th Cross, शंकर पार्क के पास नया नगर में मेरा घर है, तुझे जितनी इंफोर्मेशन चाहिए थी मैंने दे दी, मैं एक ही बात जानता हूँ, नहले पे देला, जाके अपनी वैन को समझा दे, यह तो मुझे चक्कर में डालके चला गया, ठीक है, देख लूँगा तुझे, क्या हो गया है इसे, फोन क्यों रिसीव नहीं कर रहा, क्यांटीन में भी नहीं दिखाए दे रहा, कहां गया होगा? हालो, अच्छा, तुम रजनी के फ्रेंट हो ना? हां, क्या हुआ? प्लीज, मुझे उसका नंबर दोगे? ठीक है, देता हूँ, डबल नाइन, फो फाइव, थ्री, सिक्स फाइव, डबल नाइन, सिक्स, तैंक यूँ, हालो, हालो, रजनी जी बोल रहे है, हाँ, आप कौन? हाई, मैं प्रिया बात कर रही हूँ, प्रिया जी, क्या बात है? अच्छली, कांता कहा है, अच्छली मैंने उसे कई बार फोन किया, लेकिन रशीब नहीं कर रहा, प्लीज, आप उसे कॉलेज केमपस में लेकर आएंगे? कॉलेज केमपस में? मुझे उसे कुछ बात करनी है, प्लीज उसे ले आईए, बाई हलो, हलो, अरे, तुम्हे उसे फोन करने की क्या जरूर थी, मैंने तुम्हे तुम्हें कल समझा दिया था ना, तुमने कल मेरे भाईया से क्या कहा था बताओ, उसने तुम्हें बताया नहीं क्या, तो तुम सच में मुझसे ब्यार नहीं करते हैं, नहीं, तो पर उस दिन पा तो फिर अब क्या हो गया देखो तब मैं तुमसे प्यार करता था ये सच है और आज मैं तुमसे प्यार नहीं करता ये भी सच है भाई तो मैं पोच रही हूँ वाट इस दे रीजन देखो मेरा भेजा मत खाओ समझे और उसने अपनी किताब में ये लिखाए कि इस संसार में जो कुछ भी होता है उसके पीछे कोई वज़े होती है और वो किताब उसके पास है उसे लेकर रिजन पढ़ लेना तुम्हें एक शरीफ नड़की के चिस बातों के साथ खेल रहे हो खेल जो खेलता रहता है वो शैलेंदर बाबुजी का लड़का है मैं नहीं हूँ दगेम इज ओबर ठीक है आज की बात में तुम्हें नजर नहीं आउंगी अपनी शादी का इंविटिशन दोगी खाना खाने ज़रूर आना क्यो मेम साब अपनी शादी में बुलाकर मेरी आँखों से आंसु भेह रहे हैं या नहीं यह देखने का प्रोग्राम बना रही हो क्या यह उमिद मुद से मत रखना क्योंकि अगर मैं आ गया तो वहां खेल कुछ और ही होगा समझ गई ना आई बड़े इसक्यूज में एडवांस हेपी मेरीड लाइफ यह चलना प्रोग्राम बना रहा है मैं और मेरा भाई एक्जाम में फेल हो गए उसके बाद रजनी री एक्जाम में बैठकर फर्स क्लास में पास हो गया वो बहुत है खुश था रजनी की आगे की पढ़ाई के लिए मम्मी ने वियारिस ले लिया एक बार अच्छी तरह से सोच लीजिए फिर कोई फैसला कीजिए सरसुती बहुत मैंने बहुत सोच समझ के फैसला लिया है सर मेरे बच्चे की पढ़ाही के लिए मुझे पैसों की बहुत जरूत है उसकी फीस चेप खर्च में बहुत पैसे लगते हैं देखो मैं होस्टल रहने जा रहा हूँ इसलिए बार बार नहीं आ सकता तुम यहां आरम से रहने की कोशिश करना अगर तू होस्टल चला गया तो मुझे सारे लड़के मारेंगे गाली देंगे इसलिए तू होस्टल मत जा तू ही मेरा अकिला दोस्ट रजनी तू मज जा उसके लिए तू क्यों रो रहा है मैं कब तक तेरा साथ दूँगा तू अपने आपको सम्हाल ना देख मैं तेरा बेस फ्रेंड हो ना मैं मैसूर से आते समय तेरे लिए मैसूर पाक लाओंगा अब तू रो मत मैसूर में जू भी है ना वहां कुत्ता, बिल्ली, बंदर, घोडा, गधा, हाती सब कुछ होता है ना क्या कुत्ता, बिल्ली, घोडा, गधा ये सब तो रोड पे ही दिख जाते हैं उसके लिए जू क्यों जाना ने, ने, वो सब नहीं चाहिए मुझे तो फिर? रजने क्या हुआ? किसली है? हाती चाहिए? देखो, एक गाउ में दो हाती नहीं रह सकते यार, फिर तुझे भूका रहना पड़ेगा तेरा सारा खाना हाती खा जाएगा जरा सोच, तेरी मम्मी तुझे नाश्टे में 20 इडली और 20 चपाती दे देती है अगर मैं हाती को यहाँ लाया तो भी तेरा क्या होगा पता नहीं अच्छा मैं चलता हूँ, मेरे बस का टाइम होगा है बस का टाइम होगा है क्या? देख हाती का हाथ, पेर, नाक, आख, मुम सब बढ़िया रहना चाहिए है देखो, हाती के सुन अकसर उपर रहती है तेरी तरह नीचे नहीं रहती यह से समझाते है बैटा तो बस चुट जाएगी मैं निकलता हूँ हाती से बोलना मैंने उससे याद किया है रजनी के फीज के लिए जो पैसे भरने थे उनको मा ने चीट फंड में इन्वेस्ट कर दिया देखिए आप अगर एक लाग रुपे जमा कराएंगी तो छे मेने बाद हमारी बैंक आपको इंट्रेस के साथ दो लाग रुपे देगी और अगर आप उसी रखम को एक साल तेक जमा रखती हैं तो बैंक आपको चार लाग रुपे देगी वाव क्या बात है प्यारी मम्मे आज आप मसाला डोसा खिला रही हो इसका मतलब आपका लाडला रजनी हो ना हो किसी सब्जेक्ट में फ़र्स क्लास पास हुआ है उसके लिए नहीं बेटा तुझे अकसर ये शिकायत रहते थी ना कि मैं तेरी तरफ ध्यान नहीं देती हूँ इसलिए आज मैंने तेरी साथ बैठकर खाना खानी का फैसला किया है वी आरेस से व्याज के कुछ पैसे मिले है इसलिए तुझे हैं होटल लेके आई हूँ तुझे जो भी चाहिए ओर्डर कर क्या वी आरेस से पैसा मिला था अरे पढ़ाई वढ़ाई को साइड में रखकर मस्त एक बिजनस के बारे में सोच रहा हूँ और उसके बाद फाल स्टार होटल उसके बाद सेवन स्टार इंटरनेशनल होटल खोलने की मेरी इच्छा है क्या बोलती हो पढ़ाई लिखाई छोड़कर ये सब तो क्या सोचने लगा तीरा भाई डबल क्रेजवेट है अपने भाई की तरह अगर तुनने डिगरी हासिल नहीं की तो लोग तेरी इज़त नहीं करेंगे जिस सब्जेक्ट में तू फेल हो चुका है उसे रिप्यर करके डिगरी हासिल कर अभी जो नया चिटफन बैंक खुला है उसमें मैंने कुछ पैसे इंवेस्ट किये है और वो पैसे मैंने रजनी के कॉलेज के मेंटेनिंस के लिए रखे है बही तो, डारेक्ट ऐसा बोलो ना कि सारा का सारा पैसा रजनी की पढ़ाई के लिए चाहिए अब उसे छुपाने के लिए तुम मुझे पढ़ लो, अपनी डिगरी पूरी कर लो, यह इंडारीट लिबोने की जरूरत नहीं है मा, पैसा नहीं देना है तो मत दो, सुनो, इस जमाने में सिर्फ किताबे पढ़ने से कुछ नहीं होता, दौलत को दुनिया सलाम करती है, इसे आज कल बड़े-बड़े सपने दिखा कर चीटिंग करना मामूली बात है, ऐसी है कंपनी सामने आए है जिसका नाम है प्रसाज चीट फंड कंपनी सर, मेरे पापा ने आप 25,000 रुपए जमा किये थे, इस वक्त कि किसी से भी पूश्टे है, कोई ढंक से जवाब नहीं देवा बड़ी गलती कर दी मा, अब तो तसली हो गई ना तुम्हें? मेरे दिल रात मेहनत करके बचायों में पैसे रखे थे, उन्हें वहाज़म नहीं होगे बेटाए सब कब ऐसा इज़त से वापस करते होए नहीं? तुमने बारा कम्प्यूटर्स, पंदरा टेबल और विंडो गलास तोड़ा है और तुमारी मार से इनको फ्रेक्चर भी हुआ है इन सब से इनको तीन लाग का नुकसान हुआ है, ऐसी इन्होंने कम्प्लेन की है मैं काम करता हूँ, तुमारे खिला फिफाया दर्ज करके तुम्हें छे मिने के लिए अंदर कर देता हूँ सारी मस्तिक खत्म हो जाएगी अरे मैं क्यों अंदर जाऊँ सर? सर, जो गरिबों का पैसा खाकर राजा की तरह घूम रहे हैं, उन बैइमानों को अंदर कीजिये न आप तुम जेल के नम से इतना डरते क्यों? हमारी मा ने हमें कभी कुर्सी पर बिठा कर या डाइनिंग टेबल पर बिठा कर खाना नहीं खला है सर जो आप खाना खाकर जेल में हाथ होने के लिए कह रहे हैं, वो स्कूल टीचर थी, बस दो वक्की रोटी खिला पाती थी पूली का काम करके, घर घर में काम करके, गली गली में फेरी का धंदा करके, लोगों ने अपनी महनत का जो पैसा जमा करके चिटफण में डाला था उन पैसों को ये चिटफन वाले आराम से निगल जाते हैं, ये कहां का नियाए है सर, अरे बोलिये न आप ये कहां का नियाए है, इन चिटफन वालों को तो मै, अपने हाथ अटाओ, पुलिस के सामने बैट कर तुम किसी का मर्डर करने की बात कर रहे हो, तुम्हारी इतनी हि तब तो इसकी खैर नहीं है सर, सर मैं स्टूडन्ट हूँ आ स्टूडन्ट पावर तो आपको अच्छे से पता है ना, अरे नमस्ते सर, आईए आईए, बैठिये, आपको इतनी दूर आने की क्या जरूर थी, एक फोन कर देते हैं मैं खुद वहाँ आ जाता, बताए सर, क्या बात नहीं इंस्पेक्टर, बैंक आउक से दो एक जैकेट लाया था, सोचा आपको देते हुए जाओ, क्या किया इसने, क्यों बिठा कर रखा इसे, इसने चिटफंड कंपनी में घुसकर मार पीट और तोड़ फोड की है, 307 का चार्ज लगा है, ऐसा कुछ करने की जरूर नहीं है, यह अपना बच्चा है, एक काम करो, सटल्मेंट करो, यह आपका लड़का है, अरे बुद्धू, तु भाई का आदमी है, यह पहले नहीं बता सकता था, कबसे बैठ कर टाइम पास कर रहा है, अरे बापरे, यह क्या हो गया, मैं इसे फिट कर नहीं तो इसने मैं एक बिजनसमेन, जो भी चीज अच्छी लगती है, उसे मैं अपने पास रख लेता हूँ, यह तो पार्टी बद्लू निकला, मैं भी देखता हूँ, उस दिन के तेरे बोल बच्चन पर, मुझे घुस्सा नहीं आया था, वैसे तु करता क्या है, कॉलेज में पढ़ता ह पढलिक कर अगर हर गोविंद खुराना, या अब्दुल कलाम, या फिर आइंस्टीन बनने का सपना अगर पाल रखा है, तो फिर मैं तुझे डिस्टम नहीं करूगा, हाँ अगर सिर्फ शौक के लिए अगर पढ़ाई कर रहा है, तो यह मेरा कार्ड रख ले, मुझे फोन करके आजाना, काम पर भी लग जाओगे, और दाम भी मिलेगा, हाई, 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 प्रिया, आप यहाँ क्या कर रहे हैं, मैं यहाँ पर में के एक्जाम की पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं भी इस कॉलेज में फैशन दिसाइनिंग का कोर्स कर रही हूँ, देखो ना, कैसा अज जगा मिल गए और पढ़ाई कर रहे हैं, है ना, कभी सोचा भी नहीं था, कि मैं दुबाला तुमसे कभी मिलूंगा, वो कांता कैसा है, कांता, वो तो शायद अभी घर पर होगा, कुछ दिनों से वो परेशान लग रहा है, पता नहीं उसे क्या हो गया, आक्चली वो मुझ से ही, गोटी कहलते ते तब से जगटते आ रहे हैं, वो अक्सर मन मानी करता है, कभी मेरी बातें सुनता ही नहीं, उसका स्कुरू धोड़ा डीला है, क्या करें, भगवान ने उसको बनाया ही ऐसा है, मैं तो आज तक उसे समझ ही नहीं पाई हूँ, बट आ स्टिल लव हिम, मैं चलती हूँ, नमस्दे मैं तो आज तक उसे समझ नहीं पाई हूँ हुआ है यह जो गए है यह पता तुम जरूरा ओगे बैठे रहो बैठे रो बैठे रहो बैठे रहो कुम सी बिर्यानी यह बास मंटन बिडियानी हा अखे ले भास पेड़ भी नहीं बरा यह तीसरी है देखा कांता अपने साथ रहने वाले लड़कों का मैं कितना ज्यादा ख्याल रखता हूँ खाने पीने के लिए मैं कभी किसी चीज की कमी नहीं रखता अबे सत्या बुकड की अउलाद इसके सामने बैठकर अकेली खाय जा रहा है इसे नहीं दे सकता क्या मेरा के नहीं है यह तुझे अकेला ही मेरे साथ काफी रहेगा उसके बाद मैं जो चाहूं वो कर सकता हूँ प्लीज तु महरबानी करके ना मत कहना यार तुझे जो चाहिए मुझे बता मैं सब कुस तुझे दूँगा पैसा चाहिए आश करने के लिए या फिल लड़की कोई दिकत नहीं है रिलेक्स एलो कंता अब लो तेरे लिए एक गुड़ न्यूज है प्रिया तुझे ढूंड़ते हुए यहां मेरे पास आई थी और तुझे यह बात पता है वो आज भी तुझे बहुत प्यार करती है एक्चुली वो यह जानना चाहती थी कि तुझे क्यों रूटा है तो तो सब कुछ चानता है ना तो तो खुदी बता दे अरे मुझे कैसे पता इस वक्त मैं पीजी हूं है लो सच में इसका स्कुरू पता नहीं क्या करो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे क्या करना है मुझे तो पड़ा ही करनी है वो में कर रहा हूं क्या हूआ कांता एनी प्रोब्लम कुछ नहीं बॉस बॉस नमस्ते बहें जी नमस्ते कैसे हो भाया मैं तो ठीक हूँ धरसल मुझे आपसे मदद आपका बहुत बड़ा आइसान होगा मुझ पर आप कुछ भी बोलकर उन्हें ये पैसे थमा दीजिए पर तुम्हारे पास इतने पैसे आये कहा से अरे जी आज कल मेरा चोटा मूटा धंदा पानी चल रहा है उसी में से थोड़े पैसे बचा कर बीसी में डाले थे यह वही प अरे रजनी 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 तू कब आया मैं सूर से मैं बस अभी आ रहा हूं यार तू यह नहीं ता तो लोग मुझे मार रहते गालिया दे रहते रहते रजनी तू मेरा बेस्ट प्रेंड है तेरे लिए मैं कितना रो रहा था अरे मैं पढ़ने क्या था अब तो आ गया ना अब मैं यहीं रहूँगा तेरे साथ तो फिर तू क्यों रो रहा है पिर से नहीं जाएगा ना तू कहीं नहीं जाओंगा पहले घर वालों से मिलता हूँ फिर तेरे पास आता हूँ अरे क्या हो गया इतना जोर से क्यों पुकर रहा है मेरा हाथी कहा है मैं भी कबसे वही सोच रहा था तेरा हाथी कहां पे चला गया यह ले निकाल ले तेरा हाथी यह भागना जाए इसलिए बांध के रखना अपने घर पे यह क्या तू हाथी मरा हुआ क्यों लेकर आया क्या क हूं जिन्दा लाता तो इसे वा JIMधने के लिए यह चारल भीना हिसे आपनी माव से बोलतें वह क्लाएगि फिर साइकल के दुकान से पंप लेकिया, इसमें तु हवा बर, फिर देखना ये कैसे बड़ा हो जाता है, उसके बाद तु हाथी मेरे साथी के गानेगा इसके साथ, चल, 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 मेरे हाथी, ओ मेरे साथी, अच्छा मैं चलता हूँ, देख मैंने तुझे हाथी लाके तो द क्या, तु अच्छानक यहाँ चला आया, आने की कोई खबर तक नहीं दी, एक हफ्ते की चुट्टी मिली है, तुम लोगों को सर्प्राइस देना था, इस दिया मैंने ये बाद चुबा कर रखी मा, अच्छा, जी हाँ, अगर इसके आने की खबर पहले ही मिल जाती, तो मैस समझ रहाँ, समझ रहाँ, तु देखते जा, इसे एक अच्छी नौकरी मिलने दे, इसे फूलो का हर पहना कर लोग इसके तारीफ करेंगे, तु अंदर चल बेटा, तुम चलो, मैं आ रहाँ, रूख लगी होगी ला नाश्ता देती, अहा, ले जाओ, अंदर ले जाओ, बस मा, मेरा पेट भर गया, और कितना खिलाओगी, खाना बहुत बढ़िया बना है, है ना कांता, है, घर का खाना है, पेट भर के खाना, होस्टल का खाना खा-खाके, कितना सूग गया है तू, क्यो बेटा, रात में तुझे नीन नहीं आती, सुना है, तुम्हें किसी देखना मा, तु फिक्रा मत कर, मैं पढ़ लिखकर कोई अच्छी से नौकरी करूँगा, और तेरा सारा करजा उतार दूगा, अरे पाप रहे, ठीक है, पहले खाना तो खा, ये तो दिवार पिच्चर की कहानी हो गई ना, अपने लाटले को बहुत अच्छी तरह से देख मा, ये दुआ है मेरी रब से, मेरा भाई रजनी है, दुनिया में सबसे बढ़के, मेरा भाई है, दुनिया में सबसे बढ़के, इसे जब देखो तब मजाक मजाक मजाक, तुम फिक्र मत करो मा, चलो बैटकर खाना खालो, ये है करजा वसूली की लिस्ट, शंकर भाई का 15 टायर वेंकेटिश का पांच लाग रमा बहन का दस लाख रुपया याने मोड़े के माने भी लिए अरे यार यह तो बहुत बढ़िया है इसे ले जाकर किसी चादी के रिसेप्चन में बेज दे तुझे चार पैसे मिलेंगे वो तेरे काम आएंगे क्या लाई हो इस थेली में जो इतना ठक गई हो रजनी वापस शहर जा रहा है ना उपर से मेरी तब्यट ठीक नहीं है इसलिए में थोड़ी आईववेदिक दवालाने के लिए बाजार गई थी क्या रजनी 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 अरे छोड़ो ना मा थोड़ा बहुत अपने सिहत का भी खयाल रखो वो दात का दर्ध मेरी से सहन नहीं होता देखा दात में इतना दर्ध है पहले जाकर उसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ तंदुरूस्त रहना सीखो रजनी का खयाल रजनी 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 आपर क्यों आई एक बार मैंने कह दिया न तो इस गले के तरफ तुझे वाबस मुना नहीं चाहिए और तू सिधे मेरे एरिया में पहुँँच गई कंबाइन स्टड़ी है ना देखता हूँ देखता हूँ देखो भेंजी तुम सबसी भाजी का सबसे ज्यादा भाव मतलो इसका भाव मैं जानता हूँ यह हमारी ही गाउं की पैदावार है मैं एक का चार और दो का आठ दूंगा बस अरे प्रिया जी तुम यहां क्यों चली आ है उसे तो कुछ नहीं मालूम है सबको वो एक ही तरह से ट्रीट करता है क्या आपको एक बात पता है नहीं पता कान्ता को अपनी सारी इलीगल अक्टिविटी सिखा कर भाईया ने उसे भी क्रिमिनल बना दिया है इससे पहले की बहुत देर हो जाए प्लीज कुछ कीजिए चाहे जैसे भी हो, अब किसी भी तरह उसे इस दल्दल से बहार निकालिए I still love him देख आज किसी भी तरह से सेटलमेंट हो जाना चाहिए भाई ने बहुत सक्ती से काया है, समझ गया? अरे रोक, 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 इधर ही रोक अबे, यह तो पागल खाना है, बोस ने जो बोला वो जगए यही है, और कुछ मैं नहीं जानता मा, मुझे बहुत सोर से भूख लगी है मेरे राजा बेटा, जाकर बैट जा जल्दी से कुछ खाने को तो मा, मुझे बहुत सोर से भूख लगी है यह बढ़िया सुन, यह जगा जल्द से जल्द खाली कर, यहां अमारे बहुत कमपनी बनाने वाले हैं वरना जबरन हमें यह खाली करवाना पड़ेगा, समझी के नहीं थो, बक्वास कर रहा है यह और कुछ है यह क्या, अब तू ही संबाली आईशे तू मेरी मा की उम्र की है, इसलिए इज़त से पूछ रहा हूँ, यह जगा खाली करेगी या नहीं करेगी बक्वास बंकर, तेरी मा रोज आकर मुझसे लड़ती है, और आज तू आया है मुझसे जगा खाली करवाने के लिए, चला जाए यहां से अरे यह क्या पाट चला है उन्हें, और नाटक बढ़ गया है, पैसा देखकर जाओ, पैसे देखकर जाओ, सस्के अनास हो तुम्हारा, क्यों मेरे धंदे की बाट लगा रहे हो हाँ, ग्रहक पिलना पैसे यही भाग गया, दादा गिरी करने आए हो, दादा गिरी हाँ, एक नहां को भगा दिया, बिना पैसे यही अब वापस पुता लाने तो कार के लगूँगी, रुग जा बेटा, रुग जा, पहले नास पिटो सट निपट लूँ, तुम्हें खासी है ना, लो यह दवाई पीलो, मुझे खासी है तो मैंने तुझसे कहा था क्या कि मेरे लि नहीं बोला था ना, ऐसी बात मत करो कांता, खासी बढ़ जाएगी, यह दवाई पीलो, एक बार बोल दियाना नहीं चाहिए, तो नहीं चाहिए, चल जा, तु सुनता क्यों नहीं, हमेशा अपनी जिच चलाता रहता है, सच में, तु आजकल बहुत बदल गया है कांता, क्य प्रिया, नहीं है ना, मेरी फिक्र करने की किसी को जरूरत नहीं है, मैं जानता हूं मुझे क्या करना है, देखो, जिस रास्ते पे तुम चल रहे हो, वो सही नहीं है, हाँ, आजकल पूरे शहर में फ्लाय ओवर बंद रहा है, मैट्रो रेल बंद रही है, इस ते कोई भी र ही कर रहा है, अरे आंता, इतने जोर से मत बोल, मा सुन लेगी तो उसे बहुत दुख होगा, पहले पिता जी ने उसे बहुत दुख दिया है, अबे, सुनती है तो सुनने दे, जब से मैंने अपना होच संभल है तब से मैं देख रहा हूं, सुबा शाम तु मा, मा, मा करता ह और माँ भी सुबह-शाम रजनी-रजनी करती रहती है यहीं चलता रहता है बास मेरे कोई कीमत नहीं है क्या तो मैं भी तुम्हारी पर वनीं करता नहीं चोटे, तुम्हारा चुनाओवा रास्ता सहीं नहीं है आगे चलकर हो सकता है कि माँ पर भी कोई मुसीबत आ जाए मम्मी तो हर पल तेरी वज़े से मुसीबत सेती आई है तेरे पालन पोशन में, तेरी देख बाल में, तेरे मेडिसिन में, तेरे एजूकेशन में प्याच पे पैसे ले लेकर बेचारी करसे में डूपती चली जा रही है अरसन, मां से सेवा करवाते रहना फर्ज नहीं होता मां की सेवा करना फर्ज होता है चाके देख, सुभा से बेचारी दाथ के दर्थ से कैसी तड़प रही है किसी अच्छे डेंटिस के पास ले जाकर उसका अच्छे से इलाज करवा येले पैसे तेरे पास इतने सारे पैसे कहां से आए मेरा हाँ छोड़ मुझे गुस्स आ रहा है सच बता, तु कौन सा काम करता है जो तुझे इतने पैसे मिलते है ये पुछने वाला तू कौन होता है बे? समझने की कोशिश कर, मैं तेरा दुश्मन नहीं हो, तेरा बड़ा भाई हो, और तेरी भावाई के लिए कह रहा हूँ शी क्या हो रहा है, क्या बात है, क्यों लड़ रहे हो, चालू रखो ना सारे आडोस-पडोस के लोगों को तमाशा देखने दोना मेरे वर्षो के महनद का फ़ल, आज तुम लोगों ने दिया मुझे, बिना तुमारे पिता के, बिना किसी के साहरे तुम दुनों को पाल पोसकर बढ़ा किया, उसका तुमने अच्छा सिला दिया बच्चो रुक क्यों गए, लड़ो न, एक आंता, तुझे दूसरा कोई काम नहीं आता, सिर्फ लड़ना आता है, बता क्यों मा, हमेशा तुम्हें मेरी ही गलतियां नजर आती है न सुबे से लेकर रात तक लड़ाई जगड़े के सिवा, तू और करता ही क्या है तेरी वज़े से मुझे हर जगा सर जुकाना पड़ता है, तेरी वज़े से मुझे और कितने दुख दर जहलने पड़ेंगे, ये तो उपर वाला ही ज़ाई इतना जूट मत बोलो, मेरे लिए तुमने कभी दुख और दर दुठा है, ये तो मैं जानता ही नहीं तुम दुनों के अलावा, मैं किसके लिए दिन रात एक कर रही हूँ, बताओ तुमने मुझसे कभी नहीं कहा कि तुम मेरे लिए तकलिफ उठा रही हो, जब से हो संभाला है तब से देखता आ रहा हूँ इसी अकेले के लिए दिन रात मेहनत कर रही हो, अरे जब तुम्हें मुझसे तिन नफरत थी तो मुझे अपनी कोक से पैदा क्यूं किया क्या कहा, क्या कहा तुन्हे मुझे धब बढ़ आ रहा हूँ मुझे थपड़ मारा यह मेरे सामने इस तरीके से बात करेगा, मैंने कभी सपने में में नहीं सोचा था मैं सपने में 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 नहीं सोचा था, मैंने सुनो काता हां बोलो बोस अबे तु मर्द है क्या मुझे कोई कहानी नहीं सुननी है तुछ से आधा घंटे का टाइम दे रहा हूं उसके अंदर काम हो जाना चाहिए आई बात समझ में ये ले खा ले बेटा रचा बेटा मेरा बेटा थोड़ा सा पानी नहीं पिएगा क्या स्कूल में जिखाया गया है खाना का ते समय पानी नहीं पिना चाहिए इसले नहीं पिया मेरा स्याना बेटा आहा कर चल अच्छा बता स्कूल में तेरा बेस्ट फ्रेंड कौन है? मा, इस स्कूल में तो मुझे कोई भी अच्छा नहीं लगता. मेरा बेस्ट फ्रेंड सिर्फ रजनी है, मा. फटे वे होटो, हला? मा, देखो, ऐसा मत बोलो, मा. अच्छा महीं बोलूगी, लेकिन उसका छोटा भाई कानता है, वो एक देम बदमाश है, उसका मीने से कभी दोस्ती मत करना. तुमने सही का, मा, वो बहुत बदमाश है, रजनी बहुत अच्छा है, मा. ए, रुको, ए, च्या करना हुए? ना, तोड़, पिसे भी उड़ा. आच्छा मेहीं नहीं चोड़ूगी, इन सब कोना मैं काट किरें क्या हुए? आव, अरे, ठा करना है, छोड़ा, ई चोड़ा, अरे, चोड़ा, ये क्या करना हुए? यह नाज लो 6 ऐसाना करने को जोते हएं गाणदा क्या हो रहा ही फोर्ड करने को किसे यह उस्वत करने को मेरे बच्चे को छोड़ दो, मेरे बच्चे को छोड़ दो, मेरे राजा बेटा, गाता चाल, चल अपना काम हो गया, चल ना, कैसे आलत कर दी, इन खुंटा ने, मेरे राजा बेटा कैसे आलत कर दी, मेरे बेटे की, गाता, पेपर मिल गया, चल ना भी, जो रख कभी बना दे याला ये गांता गांता भी आसने कन लोगा जाला तुम सबको मैं बेकार में पाल रहा हूँ एक भी काम के नहीं हो तुम लोग सिर्फ खाकर मोटे हो गया हूँ बॉस जिस काम के लिए भेजा था वो सक्सेस कल के कलीवर रूम खाली करेगी वेरिक, कंता मैं जानता था कंता अगर तु वहां पर गया तो काम पूरा करके ही लोटेगा आब बैटना, चल बोतल खोल अरे आब बैटना नहीं आब बैट साथ में पीते हैं नहीं, मेरा मूट नहीं है अरे साथ में बैटेगा तो मूट बन जाएगा बॉस, मैं एक 90 का पैक लगा दू क्या हाँ, लगा ले, चल थाइंक्यू बॉस बॉस, मैं आप से बात करना चाहता हूँ हाँ, हाँ, बोलो न आज के बाद, मेरी जिंदिगी में दुबरा मैं ऐसा काम नहीं करूँगा और आपको भी करने नहीं दूँगा आपका पैसा, मैं जितनी चल्दी हो सके लोटा दूँगा हेई, रुक जाओ, तुम इस वक्त शेर की माद में हो यहां से बच कर नहीं जा सकते उकते हुए सुरज और भागते हुए हाथी को रोकने की हिमत किसे में नहीं होती मुझे गौर से देख ले, मैं आग का गोला हूँ जहां से घुजरता हूँ, लोग डर के रास्ता साफ कर देते हैं एक फटका मारूंगा ना, तो यहां पी हुई तारो ही नहीं अपनी मा का पिया हुआ दूद भी उल्टी कर दोगे याद रखना, समझा दे इनको यह क्या बॉस, आपके सामने धमकी दे कर गया आपकी इज़्जत नहीं रखे और बाद भी नहीं मानी मुझे तो लगता है आप उससे डर गए हो यह उसका करेक्टर था अरे बाबरे, आप मुझे ऐसे बेवज़ा क्यों मार रहे है यह मेरा करेक्टर है ऐसा क्या? शिकार को आजाद करके फिर शिकार करता हूँ तुम्हारी पिता हाज अगर होते तो शायद रख वो कंट्रोल में रहता मैंने तुम दोनों को किस तरह से पाला है और को ही नहीं जानता तो बच्पन में बहुत बीमार रहा करता था मैं और क्या करती? मेरा पूरा ध्यान तुझ पर रहता था और इसी बात को गलत समझ बैठा वो बच्पन से तंदुरूस था तो बताना मेरा ध्यान किस की तरफ जाता मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की मैंने सोचा शायद वो बढ़ा हो कर समझेगा लेकिन उस समझने की बजाए गलत सोचता ही गया सोचता ही गया यह भगवान तो उसके फिक्रम मत कर मा मैं उसे समझा बुझा कर यहां जरूर ले आऊँगा तु रो मात मा, रोती है तो अच्छा नहीं लगता जल्दी करना है सप्लाइ करने में इसकी ज़न पर आ रही है काम अर गया है सब के सब कांता, क्या बात है आज तु बहुत उदास दिख रहा है क्या हुआ यार कुछ नहीं यार जादा मत पी यार क्या है सब ही लोग तुछ पर तरस खाते है यही कहते हैं कि बेचारा बहुत शरीफ है वो सब जूट बोलते है तो तो चुपा रुस्तम है कांता, तुम ये क्या कह रहे हो तुमारे पास क्या नहीं है बाइक है, अच्छे-अच्छे कपडे है मा ने हमें मेहनत की कमाई से लेकर दिया है जरा देख, तेरे पास तो मुझसे भी ज़्यादा अच्छी चीज़े हैं और तुझे क्या चाहिए? लेकिन मा तो तेरे साथ है ना इससे बढ़कर और क्या चाहिए? मा तो तेरी भी है ना चोटे है हाँ, सही बोल रहा है अगर अचानक हम किसी नदी में समझ ले फस जाएंगे तो मा किसे बचाएगी बोल? तुझे या मुझे? वो पहले मुझे बचाएगी इसलिए मा हमेशा तेरी तरफ रही है समझ गया ना? लेकिन तू बहुत गलत समझ रहा है कांथा तू मुझे ज्यादा स्ट्रॉंग है इसलिए मा को मुझे से भी ज्यादा तुम पर कउन्फिडेंस है जानते हो क्यों? क्योंकि मैं ना तुम्हारे जितना स्ट्रॉंग नहीं हो मा मेरा ज्यादा ख्याल रखती है, समझा? मम्मी के पास कितनी साडियां हैं ये तुझे पता है क्या? हाँ मैं जानता हूँ, शायद चार पाच तो होंगी, वो भी बहुत सस्ती भाव वाली डिसकाउंट वाली लेती है बेचारी वो भी डिसकाउंट में क्यों खरिती है, इसका तुझे अंदाज है? हाँ, पता है ना, उस में से दो पैसे बचेंगे, तो मेरे ऑपरेशन के लिए और मेरे एजूकेशन के लिए काम आ जाएंगे एक बात बताओं छोटे, जिस दिन से मेरा ऑपरेशन हुआ है ना, ऑपरेशन, उस दिन से आज तक अपना चेहरा शीषे में भी नहीं देखा है क्योंकि मुझे बहुत दुख होता है, ऐसा लगता है मैंने तेरी खुशिया, मम्मी की खुशिया छीन कर अपने होटों की सरजरी कराई, ऐसा लगता है इसलिए मैं तुम्हेरे पास, माँ के पास हमेशा अपने दुख दबाकर रखने की कोशिश करता हूँ सौरी बाई, I'm very sorry, सौरी सौरी कहने की जरूरत नहीं है, तो मम्मी का ख्याल रख, मम्मी का तो हमेशा कर्ज़दार बन कर रहा है मम्मी, अगर मेरा ख्याल नहीं रखी होती, तो मुझे एक कदम भी आगे रखने में बहुत डर लगता कांता, मा तुझे निगलेट करके सिर्फ मेरा ख्याल रखती है ऐसा मत सोचना बेचारी, मुझे माने सब कुछ बताया, तुझे वो घर का बेटा समझ कर नहीं देखती है एक करता करता के रूप में देखती है वो माने मुझे सब कुछ पताया ये बात तुझे नहीं पता क्यों कांता क्यों हम उसके साथ ऐसा करते है तुझे अकेले को ही मा के फिक्र नहीं है मुझे भी है समझा लेकिन मेरे केर करने का तरीका उसे समझ में नहीं आ रहा है तो मैं क्या करूँ बोल? अबे इदर ला, इदर ला बस, वैसे भी तुझे ज्यादा पीने की आदत नहीं है तो हमेशा मा का लाड़ला प्यारा बेटा बन कर रहे हैं इसे तो मैं हजम करनूँगा कांता, चल छोटे घर चलते हैं तुझे एक बात बताओं क्या? सिर्फ एक बार मुझे भाईया कहके बुलाना क्या कह? प्लीज, सिर्फ एक बार मुझे भाईया बोलना बचपन से तुझे मैं देखता आ रहा हूँ एक बार तो बोलते अबे चलना इतने دिनों से मम्मी सेंटेमेंटल थी अब तू भी सेंटेमेंटल हो गया क्या? ये ख्याल तू अपने दिल से निकाल दे और कुछ है तो बता क्या बात करूं? और कुछ भी बात करना अगर तू बुरा नहीं मानेगा तो मैं तुझे एक बात बताना चाहता हूं कांता प्रिया के बारे में क्या हां यार वो बेचारी तुछ में अपनी जान चिड़कती है तू उसे धोका मत दे चोटे प्यार तो तू उससे करता है तो फिर मेरे सामने ये नौटंग की क्यों हो अरे वो तो तुने डाइरी से कविदा का पन्ना फाड़ था इस तुझसे भी नहीं बताऊंगा और उसे भी नहीं बताऊंगा तुम दोनों शादी कर लो तो कणता मेरी सर की कसम मैं उसे प्यार नहीं करता छोटे मैं एच्छी तरह से जानता हूं तू उसे मेरी वजे से जोट राए मुझसे कौन प्यार करेगा कांता प्रिया बहुत अच्छी है तुझसे कितना प्यार करती है तुझसे कभी दोका मत देना चोटे वरना तुझ बहुत पच्छताएगा ऐसा प्यार तुझे कभी नहीं मिलेगा मेरे भाई तेरा ये छोटा किसी को भी दोका नहीं देगा चल चले एक मिनिट रुक प्लीज यार कौन पर उसे बात कर ले वो बहुत कुश हो जाएगी छोटे हलो हलो प्रिया तुमारे लिए एक सब्प्राइज है वो क्या है? रुको हाई प्रिया कांता सौरी प्रिया मैंने तुमारे बहुत दिल दुखाया एट्स ओके मुझे पता था तुमुझे एक नएक दिन जरूर कॉल करोगे और क्या चल रहा है हम शादी कब कर रहे है एनी टाइम आज नहीं क्रावड नहीं रहेगा सही तारिक देख कर तै करेंगे वैसे तुम क्या कर रही है सो रही थी ग्या नहीं बाबा तुम्हारी लिखी हुई कविता और ड्रॉइंग देख रही थी एय एय एक मिनिट रुको ये कविता मेरी लिखी हुई नहीं है रजनी की है में तो लाकर सरिफ दिखाता था क्योंकि मुझे तुम्हें पटा ना इसलिए लेकिन एक बात है हमारे फॉस नाइट के बाद तुम कविता लिखो, कविता सुनाओ ऐसा कहे कर मेरा दिमाग मत खाना राइटिंग का काम तो रजनी का है और फाइटिंग का काम मेरा है इस संसार में लड़कियों का भी क्या रूप है जूट बोलो तो I love you कहती है सच बोलो तो I hate you कहती है चाहे जोवी हो लेकिन मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ I love you, Kanta I love you too बात अब कुछ ज्यादा ही आगे बढ़ती है उसे नहीं छोड़ूंका मैं मा चलो मुझे बहुत देर हो रही है मैं कॉलेज जा रहा हूँ कॉलेज जा रहे हो अरे तुम ऐसी क्यों बूछ रही हो एक्साम में कब बैठना ही है पता करके आता हूँ मैं सोच रहा हूँ पहले अपनी डिगरी पूरी कर लो अगर मान लो रजनी उठकर मेरे बार में पूछे तो बोलना मैं कॉलेज नहीं मार्केट गया हूँ सबजी लाने के लिए चलता हूँ मैं बाई-बाई-बाई अचानक इस लड़के को क्या हो गया है सुना है रात और रात लोग स्टार बन जाते हैं लेकिन इंसान इतना चलती नहीं बदलता चलो अच्छा हुआ है मा? हाँ? ये क्या मा? इतनी रात को तुम पैकिंग करने लग गई? सुभा नहीं कर सकती थी क्या? अरे वो सुभे अर्ली मॉनिंग फ्लाइट से जा रहा है ना? अगर मैं सुभे करने लगोंगी तो देर नहीं होगी इसलिए अभे कर रही हूँ ये कैमरा किसका है? ये हमारे पापा का है अच्छा मा? हाँ बेटा मैं तुम दोनों का एक फोटो लेता हूँ एक सिकिंद हाँ रेडी, स्माइल अब हम तीनों का एक फोटो लेना है रुको बाबा, फ्लाइश होने से पहले मैं आप लोगों के पास आता हूँ आज़ा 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 अरे, क्या हुआ मा? अरे, धत ते रिगी देखा, हम अपनी खुशियां मनने में मा के दाथ का दर्दी भूल गए अच्छा चलो बताओ मा कॉन सी दवाई दो वो गोली तो खत्म हो गई ना गोली खत्म हो गई? क्या है ये? अच्छा, रुक मैं लेकर आता हूँ कांता, तो रुक मैं लाता हूँ अरे, तु मामी का ख्याल रख मैं लेकर आता हूँ कौन सी दवाँ लानी है? ये मैं जानता हूँ तु बैट मैं हो ना ये भी मा की सिर्वाई ही है मैं तो बहल सुबह चला जाओंगा फिर तु ही है ना करने को कैसा इंसान है? पैसे कहा है? इसमें नहीं है इसमें होंगे इसमें आए ये जैकेट मुझे भी बहुत पसंद है लेकिन अगर पहनूँगा तो कांता नाराज तो नहीं होगा न मैं नहीं खाओगी बेटा अरे खाओ न माम दोनों तू ही खा ले मैं खाओँ तो दो तूने मेरा कोट क्यों बहना वै अरे रहने दे बबाबा बहुत अच्छा लग रहा है तुछ पर बहुत अच्छा लग रहा है उसके बाद कांता तुमसे में एक बात पूछू पूछो ना देख सच बता ना तू इतना बदल गया है इसका मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा है अच्छा ये बता तुम दोनों रात को क्या बात कर रहे थे सच बता हूँ क्या तो सुनो मेरी मा हम दोनों के लिए हमारी मा ने दिन रात एक करके मेनद की है इसलिए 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 एक अच्छा सा आदमी देखकर उसके सथ आपकी शादी करने का फैसला की है पिचलाट पागल यही भगवान लगता है बारिश होने बाली है पिचला रचनी चाता भी नहीं लेकर गया है क्या होगा एक अंता बारिश हो रही है बेटा तु चाता लेके जाए उसे साथ ले आना ना बेटा मा वो जैकेट पन कर गया है ना उसमें कैब भी है वो आराम से आजाएगा तुम ज़रा शांत रहो ना मा वारिश जोरो से हो रही है तु ज़रा जाकर ले आना जाना बेटा मेरा अच्छा बेटा जाना जाना बेटा कीचर्ण से मुझे बहुत चिड़ है मा मेरा अच्छा बेटा वो वह ठीक है मैं लाता हूँ और जल्दी आना दो रो आजेंगे अच्छा बेटा जिस घर की बिर्यानी खाकर पलता था तू अब उसी घर का दामाद बनने के खौप देख रहा है प्रिया मुझसे प्यार करती है और मैं प्रिया से प्यार करता हूँ तुम खुदी शादी करवा दोगे तो चार लोग खुशी से खाना खा कर जाएंगे लेकिन अगर मुझे और प्रिया को डिस्टब करने की कोशिश की तो चार जन नहीं तुम पूरे चालिस भी आ जाओगे तो यहां से सब की अर्थी जाएगी याद रखना एए जाक आ रहा है देखो मेरी माँ की तबिया ठीक नहीं है उसके लिए दवाई लाने मेरा भाई रजनी गया है उसके मिलते ही उसे खर ले जाकर क्यारेंटी के साथ मैं तुम्हारे पास आऊँगा उससे पहले अगर तुम लोगों ने मुझे रोकने की कोशिश की ना एए तू किससे बात कर रहा है पता है एए बात कर रहा है मैं तेरी बेहन से प्यार करता हूँ, इसलिए खामोश हूँ, मुझा जाने दे, कल मैं खुद तेरी पास चल किया हूँगा, नहीं तो, उरो गए मारी पास चाने करता हुँ, मुझाँ gerade, हेंए नहीं किया हुअगा, एक राव अजयर पास चाने हुआए हैंए हिए घाता से, किरहे हैंए हैंए हहा gelir, किरहे हैंए त подарका हुआँ तक अल्तSet, TO किास्द घर्ति ए कन 같은데? कर दो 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 कर अजया! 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 चेतन तु यह क्या कर रहा है यह चेतन का इदर यहाद आए अरे सुन चेतन मेरी बात को सुन चेतन चेतन क्या हो अचेतन बोलना क्या हो क्या बात है अरे मैं तुछे मारने नहीं आया हूँ मुशे मारने लेकिन मुशे माओ कर दे एगया एगया नहीं सुरी कह रहा हूँ सुरी यह चेतन अचेतन चेतन लालाला लेकिन लो ख खुित द्ट है कर दो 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 कर देरे्चquis कर दो अग्दें जाए परल ठरिख फ्लिए कर दो हम खिलीर को खिली प्लिए एख ओमे जाए horrific को भी ऽाइ पीज भी जूञे महाना जाय हिले मेरी B tara एक मेस बख़ खिली बर्खे amध dama एकषड मझे का तरिखडों प्लिए हुईर जेहाग... सुना हुईर जिर्जन...